जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब एकदम अच्छे हैं, एकदम बेहतरीन हैं। एक बार सारे प्यारे दोस्त बताएंगे आप सब कैसे हैं। उम्मीद करूंगा एकदम बेहतरीन होंगे, एकदम शानदार होंगे। और दोस्त आप लोग जानते ही हैं, आज से आपकी अवतार टू पॉइंट ज़ीरो बैच की क्लास शुरू हुई है, जिसमें हम लोग दोपहर बारह बजे हर रोज़ इतिहास को पढ़ रहे होंगे, हिस्ट्री को पढ़ रहे होंगे। क्योंकि दोस्त जो पुराने छात्र हैं जिन्होंने अवतार बैच लिया था वो आपका एक क्रम से पढ़ते हुए आ रहे थे, और आज हम मॉडर्न हिस्ट्री से शुरुआत करने वाले हैं, यानी कि इतिहास के किसी भी सेगमेंट को। अगर मैं बात करूं आपसे, हमारा आज का टॉपिक रहेगा भारत में यूरोपीय शक्तियों का आगमन। मैं यहाँ पर एक बात आपको समझाना दे समझा देता हूँ दोस्त, ध्यान से देखना कि अगर जब हम हिस्ट्री की बात करते हैं जब हम हिस्ट्री की बात करते हैं तो हिस्ट्री को हम कितने हिस्से में बांटते हैं? तो आप कहेंगे जी हिस्ट्री को तीन हिस्से में बांटा जाता है। पहला आपका कौन सा पार्ट होता है? एंशिएंट हिस्ट्री, यानी जिसका पता नहीं है कब से शुरू हुआ। एंशिएंट हिस्ट्री यानी कि जिसको हम कहते हैं आपका प्राचीन इतिहास, ठीक है, प्राचीन इतिहास। दूसरा होता है हमारा क्या? मिडाइवल, यानी कि आपका मध्यकालीन भारत। मध्यकालीन भारत जो कि अरब आक्रमण के समय से शुरू होता है, सन सात सौ ग्यारह से अगर हम कहें तो, और आपका औरंगजेब की मौत तक, सन सत्रह सौ औरंगजेब की मौत तक, यानी कि हम कह सकते हैं आपका सात सौ बारह से ही शुरू करें तो ज़्यादा अच्छा है, और सन सत्रह सौ सात तक का इतिहास ये मिडाइवल में आता है, जिसमें मुख्यतः भारत में जो इस्लामिक आक्रमण हुआ उसका ये पार्ट है। अरब आए, तुर्क आए, फिर दिल्ली सल्तनत रही, उसमें पांच वंश रहे, गुलाम, खिलजी, तुगलक, सैयद, लोदी। उसके बाद में फिर मुगलों ने देश में शासन किया पंद्रह सौ छब्बीस से लेकर के अठारह सौ सत्तावन तक, तो ये रहता है, ठीक है। तीसरा पार्ट कौन सा है आपका? ये होता है हमारा मॉडर्न हिस्ट्री। और मॉडर्न हिस्ट्री का दोस्त पिछले दो इतिहास से कोई लेना देना नहीं है। इसको हम बोलते हैं आधुनिक भारत का इतिहास, आधुनिक भारत का इतिहास। इसी से हम अपनी क्लास को शुरू करने वाले हैं। और आधुनिक भारत का जो इतिहास है वो सत्रह सौ सात से शुरू होके और भारत की आज़ादी तक, यानी अगर हम कहें आज तक, वर्तमान तक भी हम कह सकते हैं, यहाँ तक चलता है। इतनी बात में कोई दिक्कत? क्लासिफिकेशन समझते हैं। इससे पहले का जो है वो प्राचीन इतिहास। तो दोस्त एक बात समझना, आप लोग पहले से भी पढ़ते हुए आ रहे हैं, जो बच्चे नए शुरू कर रहे हैं एक बार थम्स अप करें जिन दोस्तों की आज शुरुआत ही है, इससे पहले कभी इतिहास ना तो पढ़ा है, आज ही एकदम शुरुआत करने वाले हैं, ठीक है। तो आज की जो शुरुआत होगी वो आधुनिक भारत के इतिहास से शुरू होगा। और आधुनिक भारत का इतिहास सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है एसएससी के लिए, इतनी बात जान लो। मैं आपको ये भी बता देता हूँ कि एसएससी जो जीडी का एग्ज़ाम है, हिस्ट्री से क्वेश्चन कितने आते हैं, हिस्ट्री से क्वेश्चन कितने आते हैं, तो हिस्ट्री से आपको मैक्स दो क्वेश्चन मिलेंगे, मैक्स दो क्वेश्चन, और ऐसा भी हो सकता है मिनिमम एक क्वेश्चन तो मिलना ही तय है। यानी एक से दो क्वेश्चन आपका हिस्ट्री के लिए पूछे जाएंगे। यू पी एस आई वाले छात्रों को मैं पहले ही गाइड कर चुका हूं इस बात के लिए कि आपसे कितना पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इतनी बात समझ में आती है। तो दोस्त, एक अच्छे स्टूडेंट होने के नाते आपको ये पता होना चाहिए कि एक से दो क्वेश्चन के लिए कितनी एनर्जी, ऐसा ना हो कि आप इतिहास की पचास कक्षाएं पढ़ते रहें, आप इतिहास की सत्तर क्लासेस पढ़ते रहें एक से दो क्वेश्चन के लिए। तो स्मार्ट स्टडी करनी है कि आपके एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए आपको क्या ज़रूरी है और उसके आसपास की सारी चीज़ें ताकि समझ में आए वो जानते हुए हम चलेंगे, ठीक है। और अगर मैं बात करूं इन दो क्वेश्चन में से सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट कौन सा है, तो वो आपको मॉडर्न हिस्ट्री ही है। मॉडर्न हिस्ट्री के बाद में इंपॉर्टेंट पार्ट एंशिएंट है, और मिडाइवल हिस्ट्री से अब आप देखोगे एस एस सी के फॉर्मेट्स में क्वेश्चन आने बंद होते जा रहे हैं। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं पूछे जा रहे हैं। हाँ, अगर मान के चलो आपका चालीस शिफ्ट हुई तो चालीस शिफ्ट में से आप मुश्किल से तीन से चार प्रश्न देखोगे पूरे मिडाइवल से, लेकिन चालीस शिफ्ट में तीस से चालीस क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे मॉडर्न हिस्ट्री से और उतने ही एंशिएंट से, ठीक है। तो पहले मॉडर्न हिस्ट्री को पढ़ते हुए, फिर एंशिएंट और फिर आपका मिडाइवल, एक साइक्लिक ऑर्डर में हम पढ़ते हुए चलेंगे, ठीक है। इतनी बात समझ में आती है। तो मॉडर्न हिस्ट्री में जब हम शुरू करेंगे तो हम आप एक पार्ट शुरू करने जा रहे हैं, भारत में विदेशी शक्तियों का आगमन। भारत में जो विदेशी लोग आए, भारत में विदेशी लोग यानी फॉरेनर्स आए भारत में। आप मुझे बताएंगे कि फॉरेनर्स भारत में क्यों आए थे, ये विदेशी लोग क्यों आए, ये हमारा आज का चैप्टर रहेगा। उससे पहले मैं आपको बाकी जानकारी दे देता हूँ। बाकी जानकारी है ये आप लोग सुबह से जान ही रहे होंगे, टाइम टेबल पता चल चुका है। एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका टाइम टेबल का, ठीक है, जो आपको पता होना चाहिए। तीन दिन क्लासेस यूट्यूब पर होंगी, उसके बाद फिर आपका एप्लीकेशन पर हो जाएंगी। ये बैच है आज के बाद में, यानी दो दिन और आपका इसकी फीस सिक्स फोर्टी रहेगी। ये आपके लिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे बाद में परेशान होते हैं कि जी मेरा इतना हो जाना चाहिए, उतना हो जाना चाहिए, ओके। और फिर हम आएंगे आपका <clears throat> आज की क्लास पर, ठीक है, भारत में विदेशी लोग। मैं आपसे जानना चाहूँगा कि भारत में विदेशी आए तो आए क्यों? बहुत सारे दोस्त लिख रहे हैं व्यापार के लिए, व्यापार के लिए, बिजनेस के लिए आए, बिजनेस के लिए आए। बहुत ठीक है, आपने बोला कि ये फॉरेनर्स हमारे देश में आए बिजनेस के लिए, क्यों जी हमारे देश में ही आए ये बाकी देशों में भी गए? तो एक तो बहुत सारे बच्चे एकदम नादान सा प्रश्न पूछते हैं कि ये अंग्रेज भारत ही क्यों आए? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है कि भारत में आए, दुनिया के अलग अलग जगह पे जाकर लोगों ने खोज की है। जैसे आप लोग जानते हैं कोलंबस ने क्या खोज की थी, किस देश को खोजा?
कोलंबस ने खोजा है आपका देश को तो कोई खोज ही नहीं सकता। तो आप कहेंगे देश की खोज नहीं होती जी, उस देश के लिए जो समुद्री मार्ग है, जो सीवेज है, जो समुद्र से होकर जाने वाला रास्ता है, यू एस से, यूरोप से, ये यूरोपीय यात्री थे आपका, यूरोप से यू एस से कैसे जाएंगे? तो कोलंबस कहाँ गया? यू एस से। आना तो इंडिया चाहता था बेचारा, लेकिन नहीं आ पाया। अच्छा, एक कैप्टन कुक का नाम सुना है आपने? मुझे बताइए अगर आपने कभी सुना हो, कैप्टन कुक ने किसकी खोज की है? कैप्टन कुक ने, एक कैप्टन तस्मान था, कैप्टन तस्मान, इसने किसकी खोज की है? तो कैप्टन कुक ने ऑस्ट्रेलिया जाने वाले, यूरोप से ऑस्ट्रेलिया जाने वाले, इसको ऊपर कर देते हैं, यूरोप से ऑस्ट्रेलिया, ये कैप्टन कुक ब्रिटेन का था। तस्मान ने तस्मानिया जो न्यूजीलैंड के पास में है, तस्मानिया, और साथ में आपका न्यूजीलैंड की, न्यूजीलैंड न्यूजीलैंड जाने वाला जो समुद्री रास्ता उसका खोजा। वास्को डिगामा ने किसको खोजा है? वास्को डिगामा ने, आप कहोगे वास्को डिगामा ने इंडिया आने वाले रास्ते को खोजा। तो आप एक तो ये नहीं मानेंगे कि भाई ब्राज़ील को बार्थोलोम्यू डियाज ने खोजा, तो इतना इतना मतलब बुद्धू होके प्रश्न नहीं करना है कि जी भारत ही क्यों आए। तो आप क्या बोलेंगे कि दुनिया के हर हिस्से में गए ये व्यापार के लिए। जैसे भारत में व्यापार किस चीज़ का करना चाहते थे, तो आप कहेंगे भारत में सोने का व्यापार बहुत प्रसिद्ध था, और भारत में आपका जो मसाले थे, काली मिर्च का, लौंग का, ठीक है, कपड़े का व्यापार भी भारत का प्रसिद्ध था। अब प्रश्न आता है कि जी समुद्र से क्यों आए, रास्ते से क्यों नहीं आए? प्रश्न यहाँ पर आता है और यहीं पर कक्षा शुरू होती है हमारी, ध्यान से समझेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको दुनिया के नक्शे के बारे में बता दूं। आप लोग थम्स अप करके बताना, जानते ना कितने महाद्वीप हैं? आप लोग जानते कितने महाद्वीप हैं? मुख्यतः महाद्वीप की अगर हम बात करें, अभी आठवें को अगर हम ना जोड़ें तो आप क्या बोलेंगे? एक तो नॉर्थ अमेरिका, एक साउथ अमेरिका, ठीक है। यूरोप को देखिए, यूरोप कहाँ है? ये ग्रीन कलर में ये क्या है? ये यूरोप है। ये क्या है आपका? अफ्रीका है। ये वायलेट कलर में आपका एशिया है, इधर ऑस्ट्रेलिया है, और ऊपर और नीचे अंटार्कटिका। वहाँ लोग रहते ही नहीं हैं, वहाँ लोग रहते ही नहीं हैं। ओके, तो महाद्वीपों में क्या आप लोगों ने बात समझी? North America, South America, Europe, Europe के नीचे कौन है आपका? अफ्रीका, एशिया, एशिया से उधर की तरफ कौन है? ऑस्ट्रेलिया। ये आप सब लोग जानते होंगे, जी हाँ। तो मित्र होता क्या है, ध्यान से देखना, यहाँ ध्यान से एक बात समझेंगे।
देखना, मुझे इस पूरे नक्शे पर एक बार भारत देश को देख लीजिए आप अपनी नज़रों से, प्यारी नज़रों से, कि भारत अपना महान भारत किधर है, आप देख पाते होंगे। जी हाँ। साथ में एक और बात समझनी है, यहां देखो ये तुर्की है, तुर्की। आप लोगों को वो सारी चीज़ें नोट नहीं करनी है जो मैं बोल रहा हूँ, जो आपको नोट करना है उसकी पी डी एफ आपको मिलेगी, एडवांस पी डी एफ मिलेगी, नोट्स बनाने की चिंता करनी नहीं है, ठीक है। एप्लीकेशन में आपको सब कुछ मिलेगा, एडवांस में आपको अगली आने वाली दस कक्षाओं के भी नोट्स मिल जाएंगे, चिंता ही नहीं करनी। नोट्स वाले बच्चों को तो बिल्कुल चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। एडवांस की दस क्लासेस की कि हम क्या पढ़ने वाले हैं, क्योंकि आपको पता रहेगा तो आप भी थोड़ी रिसर्च कर पाओगे, तो मेरी तरफ से वो पी डी एफ आपको एडवांस मिलती रहेगी। तो ये जो क्षेत्र है यहाँ दरअसल में अब से पहले ये यूरोप है, अभी मैंने आपको बताया। यूरोप के नीचे क्या है, ये ये कौन सा महाद्वीप है बताएं जरा, अफ्रीका। और ये कौन सा है, यूरोप। तो यूरोप के लोग जो अब तक व्यापार करते थे एशिया में, भारत में, तो इस रास्ते से होकर आते थे। इस रास्ते से जमीन से व्यापार चलता था, बहुत अच्छा चलता था, कोई दिक्कत नहीं होती थी, बिजनेस अच्छे से मूव कर रहा था। लेकिन चौदह सौ तिरेपन में क्या हुआ, चौदह सौ तिरेपन चौदह सौ तिरेपन में ये कुस्तुनतुनिया क्षेत्र है आपका, और इस क्षेत्र पर क्या हो गया, जो तुर्की के लोग हैं, तुर्क लोगों ने यहां पर अधिकार कर लिया। आपकी परीक्षा की बात नहीं है, बस समझे। कब तुर्कों ने अधिकार कर लिया कुस्तुनतुनिया क्षेत्र पर, चौदह सौ तिरपन में। तो यहां एक छोटा सा देश है इस्तानबुल। इस्तानबुल से होकर के यहाँ ये ब्लू कलर का पानी है, इस्तानबुल देश से ही रास्ता गुजरता है जो यूरोप को इस अरब देशों से और इस आपका भारत से कनेक्ट करता है। तो जब तुर्कों का यहाँ कंट्रोल हो गया तो इस्तानबुल वाला रास्ता बंद हो जाएगा कि खुला रहेगा? तो इस्तानबुल के रास्ते को बंद कर दिया गया, यानी कि जो जमीन से कनेक्टिविटी होती थी, जमीन की कनेक्टिविटी खत्म हो गई। एक रास्ता तो बंद हो गया। दूसरा रास्ता यह था कि ये लोग यूरोप से यहां होते हुए इधर आपका कजाकिस्तान वगैरह, फिर चाइना जाते, चाइना से होकर के ये भारत में आते, जो कि बहुत लंबा रास्ता था, बहुत इतना लंबा कि शायद आ, मतलब जान माल की तो हानि थी ही, खर्च बहुत ज़्यादा होना था। तो तीसरा विकल्प क्या बचा कि अब क्योंकि इस पर लुटेरे भी बहुत थे, अरब लोगों के लूटपाट भी बहुत होती थी, स्थानीय लोग अपनी शक्ति बढ़ा रहे थे, तो वो अपने अपने व्यापार करते थे। तो भैया भारत ही क्यों खोज रहे हैं फिर, क्योंकि अरबी लोगों के द्वारा जो मसाले अब तक बेचे जा रहे थे वो मुख्यतः तो अरब पर डिपेंड रहते थे कि यहीं से बिजनेस करके वापस लौट जाते थे, लेकिन उनको धीरे धीरे पता चलने लग गया कि ये अरबियों के मसाले नहीं हैं, ये तो भारत के मसाले हैं। और सारा जो संघर्ष शुरू हुआ वो मसालों के लिए शुरू हुआ। किसके लिए बताएंगे सारे दोस्त, तो समझ गए। इसीलिए यहां पर देखेंगे आप, ये छोटा सा देश है पुर्तगाल, ये देख पा रहे हैं, एक बार थम्स अप करें तो पुर्तगाल के लोगों को तो रास्ता क्या बोलेंगे आप कि भैया इधर से जाते, यहाँ संघर्ष होता सारा, यहाँ लूटपाट होती, रास्ता भी बंद था। तो इन्होंने क्या विकल्प सोचा कि कुछ सोचते हैं, प्रयास करते हैं। इन्होंने पता लगाने की कोशिश की और पता लगाने में ऐसे होते हुए यहाँ से होते हुए भारत जाएगा। तो सबसे पहला प्रश्न आता है कि भारत आने वाली सबसे पहली विदेशी शक्ति कौन है? बोलेंगे भारत आने वाली पहली विदेशी, समझ गए क्यों आए? तो फिर आता है भारत में विदेशियों के आने का क्रम क्या है, विदेशी शक्तियों के आने का क्रम क्या है। सबसे पहले कौन आए भारत में? क्या बोलेंगे भैया? पुर्तगाली, अंग्रेज। आपका पुर्तगाली कहां से आए? पुर्तगाल से। अंग्रेज लोग कौन हैं? जो ब्रिटेन से भारत में आए हैं। डच लोग कौन हैं? जो हॉलैंड, हॉलैंड का नाम ही बदल के अब नीदरलैंड हो चुका है। डेनिश लोग कहां से आए? डेनमार्क से। फ्रांसीसी लोग कहां से आए? फ्रांस से। और स्वीडिश लोग आए स्वीडन से। ये भारत में आने वाली शक्तियों का क्रम है। इसी को हम बोलते हैं पुत्र अड़ा डैड फंसा। क्या बोलते हैं? हालांकि आप ट्रिक से दूर रहना। पुत्र अड़ा और भैया फिर क्या हो गया, क्या बोलोगे? डेनिस हो गया, डैड फंसा, पैसे, पुत्र अड़ा डैड फंसा। ऐसे पुर्तगाली, ऐसे अंग्रेज, ठीक है। उसके बाद में फिर आए आपका डच लोग, फिर डैनिश लोग, फिर फ्रांसीसी और फिर स्वीडिश। अच्छा भैया, ये जो लोग आए हैं तो ये इनकी कंपनियों के आने का क्रम है। इसका क्रम लिखा है मैंने आपको, ये इनकी किसका क्रम है? विदेशी शक्तियों के आगमन का, कंपनी का क्रम। यहां से एक फैक्ट निकल के आएगा, उस पर ध्यान देना है, कभी भी गलती नहीं करनी है। ये इनकी कंपनी का क्रम है, यानी कि जो पुर्तगाली लोगों ने अपनी कंपनी बनाई वो बनाई चौदह सौ अट्ठानवे में। अंग्रेज लोगों ने जो अपनी कंपनी बनाई वो सोलह सौ में। डच लोगों ने अपनी कंपनी बनाई है सोलह सौ दो में। इन दोनों को देखिए, देखो डच लोग भारत आए तो पहले, अंग्रेजों से पहले आए थे डच, लेकिन यहां पर आप देखोगे कार्नेलिस the Houtman नामक एक व्यक्ति डच आया पंद्रह सौ छियानवे में, लेकिन कंपनी इन्होंने क्या बनाई है भारत में व्यापार के लिए। ये कंपनी क्यों बनी थी? ये यूरोप की कंपनी है कि भाई एक कंपनी का गठन किया गया कि आपको जाकर के पूर्व के देशों के साथ व्यापार करना है। पूर्व के देश कैसे जी? यहां देखें ध्यान से, तो ये यूरोप के पूर्व में भारत है कि नहीं है? तो आप कहेंगे यूरोप के पूर्व में, क्योंकि आप भी रीजनिंग पढ़ते होंगे तो आप क्या करते हैं, ये क्या है, ये नॉर्थ होता है, ये साउथ है, ये ईस्ट है और ये क्या है, ये वेस्ट है। कोई दिक्कत? तो क्या बोलेंगे आपका कि ईस्ट के देशों के साथ व्यापार के लिए आपका ये कंपनी बनी। ऐसे ही अगर हम बात करें डेनिश लोगों की कंपनी कब बनी, ये सोलह सौ सोलह में बनी। फ्रांसीसियों ने कंपनी बनाई सोलह सौ चौंसठ में और स्वीडिश लोगों की कंपनी बनी है सेवनटीन थर्टी वन में। ये इनका कंपनी का क्रम है। तो मैंने बोला कि डच पहले आए तो ये कंपनी का क्रम हो गया, लेकिन मैं आपसे पूछ लूं व्यक्तियों के आने का क्रम, तो किसको ऊपर कर देंगे जरा बताना कि भैया पर्सन किसके पहले आए, आदमी किसके पहले आए। तो व्यक्ति के आने का जो क्रम है उसमें पहले कौन चले जाएंगे, डच चले जाएंगे, समझ गए। लेकिन पुर्तगाली, पुर्तगालियों के बाद कौन आएगा आपका, फिर आएंगे आपके डच और फिर आएंगे आपके अंग्रेज, अंग्रेज और अंग्रेजों के बाद कौन आएंगे आपके डेनिश, डेनमार्क के लोग, और डेनिश के बाद में फ्रांसीसी, और फ्रांसीसी के बाद में क्या, स्वीडिश। क्योंकि भारत के मामले में बच्चे व्यापार का अर्थ था, इसीलिए कंपनियों से वह क्रम बनाया जाता है। कोई दिक्कत, कोई परेशानी इतनी बात में किसी को नहीं होनी चाहिए, ये बात याद रखेंगे। तो सबसे पहले कौन आए इस बात पे फोकस करो। इसी क्रम में चलेंगे, पुर्तगाली पढ़ेंगे, फिर हम अंग्रेज पढ़ेंगे, फिर डच पढ़ेंगे, फिर डैनिश, फिर फ्रांसीसी और फिर आपका स्वीडिश। यानी अंग्रेजों से पहले डच आए तो इनको पहले पढ़ लेंगे, छोटा अध्याय होगा, ध्यान से देख लेना। तो सबसे पहले कौन आई भारत में? पुर्तगाली, ठीक है। कौन आए? पोर्टुगीज सबसे पहले आए हैं। कौन आदमी आया भारत में पहले बताएंगे जरा, कौन व्यक्ति भारत में सबसे पहले आया, आप किसका नाम जानते हैं? तो आप जानते हैं नाम सिर्फ और सिर्फ वास्को डिगामा का। किस वर्ष में आया? आप कहेंगे चौदह सौ अट्ठानवे में आया। दो डेट मेंशन रहती हैं इसकी, बीस मई चौदह सौ अट्ठानवे और सत्रह मई चौदह सौ अट्ठानवे। तो क्यों आया है भारत में? भारत के लिए जो यूरोप से जोड़ने वाला समुद्री मार्ग है उसकी एक खोज कर पाए, उसको खोजने के लिए निकला, वही क्रम हमको जानना है। देखेंगे जरा ध्यान।
इस खोज में ऐसा नहीं था कि अकेली कोशिश वास्को डी गामा ने की। यहां पढ़ेंगे चौदह सौ बानवे में यू एस ए के समुद्री मार्ग की खोज की किसने? कोलंबस ने। कोलंबस भी भारत को खोजने निकला, लेकिन क्या भारत पहुंचा? तो क्या बोलेंगे, कोलंबस कहां पहुंच गया? कोलंबस जो स्पेन का एक खोजी था या नाविक था, क्या भारत को खोज पाया? यस और नो। तो चौदह सौ बानवे में जो प्रयास किए गए वो क्या हो गए? विफल हो गए, यानी कि उनका कोई रिजल्ट नहीं आया। अच्छा, ऐसी ही एक कोशिश पुर्तगालियों के द्वारा की गई कि पुर्तगाली साम्राज्य में एक राजकुमार था हेनरी, उसने तो अपनी पूरी जिंदगी इस बात के लिए लगा दी कि भारत का जो रास्ता है, जो समुद्री मार्ग है, वो कैसे खोजा जाए। ठीक है, तो क्या बोलेंगे, लेकिन बेचारा क्या रहा? असफल रहा। ये भारत के लिए कोशिशें हो रही हैं कि कैसे ही वो समुद्री मार्ग खोजा जाए। ठीक है, चौदह सौ सत्तासी में, चौदह सौ सतासी में बार्थोलोम्यू डियाज, ये भी पुर्तगाल का है, इसने उत्तर मासा अंतरीप, जिसको हम कैप ऑफ गुड होप कहते हैं। दोस्त नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, नोट्स आपको मिलेंगे, एज it is मिलेंगे। ठीक है, तीन दिन के बाद में आपको एडवांस नोट्स मिलने लग जाएंगे, आप आराम से बना सकते हैं अच्छे से। यानी क्लास में जब आप आओगे तो आपको नोट्स रेडी मिलेंगे उससे पहले और कई दिन पहले मिल जाएंगे। ठीक है, तो उसकी चिंता कभी नहीं करनी है, नोट्स एप्लीकेशन में मिलेंगे। मुझे बताइए चौदह सौ सतासी में बार्थोलोम्यू डियाज ने उत्तर मासा अंतरीप यानी कि आपका कैप ऑफ गुड होप की खोज की। अब कैप ऑफ गुड होप कहाँ है ये देख लीजिए, इसका नाम बोलो एक बार, नया नया नाम दिखेगा तो आप बोलो भैया डियाज, बड़ा कठिन सा नाम है, ध्यान से देखना। देखो यहां पर पुर्तगाल है और बार्थोलोम्यू डियाज यहां तक पहुंच गया, इसको बोलते हैं कैप ऑफ गुड होप। ये क्या है? ये आपका कैप ऑफ गुड होप बोलते हैं इसको, यानी कि एक अच्छी आशा मिलती कि भारत का, इसी का नाम भी कैप ऑफ गुड होप इसी ने रखा कि ये हमारे लिए एक एनर्जी का काम कर रहा है कि जल्द ही हमको भारत का रास्ता मिलेगा। तो क्या बोलेंगे, आपका जो साउथ अफ्रीका में है कैप ऑफ गुड होप, तो आधा रास्ता लगभग तय हो चुका था या नहीं? तो आप ये समझिए कि यहां तक का रास्ता किसने तय किया? वो डियाज ने तय किया। और डियाज कहाँ का है? डियाज कहाँ का रहने वाला है बताएंगे? पुर्तगाल का। तो दिक्कत, तो कोलंबस पहली कोशिश करता है, सफल हुआ कि नहीं हुआ? आप कहेंगे नहीं हुआ भैया। राजकुमार हेनरी तो बस सोचता रहा, किया कुछ नहीं। जैसे बहुत सारे छात्र पढ़ते नहीं है, बैठे बैठे बस सोचते रहते हैं कब वर्दी मिलेगी और क्या होगा। चौदह सतासी में बार्थोलोम्यू डियाज ने भी ये प्रयास किया, ठीक है।
सत्रह मई चौदह सौ अट्ठानवे को वास्को डी गामा ने भारत यूरोप के व्यापारिक मार्ग की खोज की। सफल कौन हुआ? वास्को डी गामा। ठीक है, तो वास्को डी गामा भी कहां से, क्या बोलोगे, कैप ऑफ गुड होप होते हुए भारत आया। अब ये बेचारा कहीं भटक रहा था। भटकने से मतलब है अरब सागर और हिंद महासागर वाले क्षेत्र में ये भटक रहा था, जिसके लिए कहानी बताई जाती है कि गुजराती व्यापारी कान्हा भाई ने इनको कहा कि भैया तुम क्यों भटकते हो, तो इन्होंने कहा कि भाई व्यापार आदि के लिए हमको मसाले आदि का व्यापार करना भारत से, तो उन्होंने रास्ता दिखाया और इनको केरल ले जाके छोड़ा। वहां पर कौन शासक था उस समय केरल में? जमोरिन। अब जमोरिन ने इनका बड़ा स्वागत किया। जमोरिन को भी मिला कि भाई इन लोगों ने बताया कि भाई हम व्यापार करेंगे, उधर से ला करके चीज़ें तुमको देंगे, तुम्हारे यहाँ से कुछ चीज़ें ले जाएंगे। तो जमोरिन ने बड़ा welcome किया इनका शुरुआत में। ठीक है, सत्रह मई चौदह सौ अट्ठानवे को वास्को डी गामा ने भारत यूरोप के व्यापारिक मार्ग की खोज की और कहां पर पहुंचा दोस्त? कालीकट केरल पहुंचा। कहां पर पहुंच गया आपका? अगर हम भारत के संदर्भ में बात करते हैं तो भारत में एक केरल पहुंचा। यहां पर एक हिंदू शासक थे जमोरिन, इन्होंने स्वागत किया। लेकिन ऐसा नहीं था कि दोनों दोस्त बन रहे, बाद में इन दोनों की लड़ाई हुई, झगड़ा हुआ, क्योंकि एक समय पे जमोरिन को यह एहसास हो गया कि इन्होंने तो उससे झूठ बोला है और ये तो यहां आकर के क्या करने लग गए, फिर ईसाइयत का प्रचार करने लग गए, अपने ईसाई धर्म का प्रचार करने भी ये लोग आए थे, वह मैसेज भी इनको मिला। तो यहाँ के जो लोग थे, जो हिंदू और मुस्लिम लोग यहाँ के थे, उन लोगों को ये कन्वर्ट करने लग गए ईसाई धर्म में। पैसे के कुछ दम पे कुछ लोग इनके यहाँ रह गए। आगे चलते चलते इन्होंने ये चीज़ बढ़ाई है, उसके बारे में हम बात करेंगे। और व्यापार के लिए तो भैया आए थे, तो कोई दिक्कत नहीं। वास्को डी गामा भारत पहली बार आया, कब आया? चौदह सौ अट्ठानवे, चौदह सौ निन्यानवे में वापस चला गया। तो वापस जब गया तो जो उसका यात्रा खर्च था, भाई एक एक्सपेंडिचर हुआ होगा ना उसकी जर्नी में, उसका साठ गुना एक प्रॉफिट उसने दिया जाकर के। साठ गुना प्रॉफिट कैसे जी? जैसे काली मिर्च वो यहाँ से लेकर के गया, उन उनकी बड़ी डिमांड थी यूरोप में, ठीक है, काली मिर्च थी, लौंग एक मसाला होता है, ये मसाले हैं, ठीक है। यहाँ से वो हाथी दांत भी लेकर के गया, हाथी दांत लेके गया, यहाँ से वो सोना भी लेके गया। तो उसका जो टोटल खर्चा आया पूरे इस एक्सपेडिशन में, टोटल जो एक्सपेंडिचर उसका हुआ इस अभियान में, उसका साठ गुना। तो भैया खुश हो गए सब लोग, होड़ लग गई सब लोगों में, क्योंकि ये भी ऐसे थोड़ी अकेले आ गया था वास्को डी गामा, इसके साथ चार जहाज थे, एक सौ सत्तर लोग इसके साथ में थे।
चार जहाजों पे सवार होके आया था। अब तुम ये नहीं सोच रहे हो जेब में काली मिर्च लेके चला गया था, कभी ये सोचने लग जाओ <laughs> मतलब बड़े स्केल पे लेके गया चीज़ों को, ठीक है। वास्को डिगामा भारत दूसरी बार पंद्रह सौ दो में आया, फिर से आया, ठीक है। पंद्रह सौ चौबीस में इसकी मृत्यु हो गई, तो पंद्रह सौ चौबीस में तीसरी बार आया था और इसकी मौत भारत में ही हुई है, कोचीन में। तो वास्को डिगामा भारत में ही मरा है, ये बात याद रखेंगे आप लोग। और कितनी बार वास्को डिगामा भारत आया है बताएंगे एक बार? आप कहेंगे जी वास्को डिगामा तीन बार भारत आया है, क्योंकि अब ये लोग बार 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 व्यापार कर रहे थे, तो बार बार व्यापार करने में इन लोगों को पता चला कि भाई एक अच्छा सा सेटअप, एक काम करते हैं ना, इंडिया में परमानेंट सेटअप बना लेते हैं, जहां पर हमारे कुछ ऑफिसेज होंगे अपने, कुछ अड्डे होंगे। जैसे आपने देखोगे ना कंपनी क्या करती है, जैसे रिलायंस का मान के चलो अच्छा व्यापार है तो किसी और देश में अपना, अमेरिका में एक ऑफिस बना देगी, एक हेडक्वार्टर बना देंगे अपना। तो इन्होंने सोचा यार कुछ अपने हेडक्वार्टर, कुछ ऑफिस अपने खोलते हैं इंडिया में चल के। इसके बाद में पुर्तगाल के राजा ने और भेजा बड़े स्केल पे बहुत सारे लोग, बहुत सारे जहाज़ों को, जिसमें एक कैब्रेल है, कैब्रेल नाम याद रखिए, पेड्रो अल्वारेज कैब्रेल, और बार्थोलोमियो डियाज क्योंकि रास्ता जानता ही था उसको भी भेजा। और इस कैब्रेल ने इस बार खोज लिया ब्राजील को। तो आपसे कभी भी पूछे ब्राजील के लिए समुद्री मार्ग की खोज किसने की है, पूछे जाते हैं Tasman, Captain Cook, Vasco da Gama, Columbus और आपका कैब्रेल। अगर आपने ध्यान से सुना है तो एक बार बताएंगे बार्थोलोम्यो डियाज ने किसकी खोज की थी? बार्थोलोम्यो डियाज ने किसकी खोज की थी? एक बात, एक भाई कह रहे हैं भाइयों कोई भी बैच मत खरीदना, ये क्लास तीन जगह चल रही है। इनकी सुन लो जी, मैंने तो बच्चों को खुद बताया है, ये क्लास हमारी अवतार बैच में चल रही है। जो अवतार बैच SSC GD के लिए हम पहले लॉन्च कर चुके थे, उसमें मैंने बच्चों को कल भी बता दिया था, आज फिर से बता देता हूँ। एंशिएंट हिस्ट्री मिडेवल हम उसमें ख़त्म कर चुके थे। आज हमारी आपका क्लास चलनी थी, ठीक है, आधुनिक भारत को, जिससे हमने यहाँ से शुरू किया है, और यूपीएसआई में हमारी क्लास चली रही थी। इस बात का क्या मतलब है कि आ, कोर्स मत खरीदना, ये क्लास तीन जगह चल रही है, ये कैसी मूर्खता है दोस्त? इस बात का कोई अर्थ है? <laughs> बोलो जी, मतलब भला हो रहा है ना बच्चों का। आपको तो ये सोचना चाहिए यार ये क्लास दस जगह चलनी चाहिए, ये कौन सी बात हुई? <laughs> तो आप कहेंगे कैप ऑफ गुड होप ने, क्योंकि हिस्ट्री किसी भी परीक्षा के लिए सेम रहनी है, हर एक एग्जाम के लिए सेम रहनी है, क्वेश्चन पूछे जाएंगे अलग अलग परीक्षाओं में वैसे ही पूछे जाते हैं। तो इतने अच्छे बच्चे तो बनिए कम से कम कि आपको इतनी समझ हो। <laughs> ठीक है, अब लोगों ने क्या सोचा कि इन्होंने सोचा है कि भाई साहब आपका क्या होगा कि ब्राजील के मार्ग की जो खोज इन्होंने कर दी, तो यहां पर आप इतनी बात समझ जाएंगे कि पंद्रह सौ तीन में पुर्तगालियों ने कोचीन में अपनी पहली व्यापारिक कंपनी खोली, और एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, क्या बोलेंगे? कोचीन। कोचीन कहां पर स्थित है? केरला में।
देखो यहां पर एक बात समझेंगे, पुर्तगालियों ने केरल में अपनी पहली व्यापारिक कोठी खोली। मुझे हंसी आ रही है यार इसकी बात पर, बच्चे की अभी भी। <laughs> यहां समझो एक बात को, तो व्यापारिक कोठी आप समझ रहे हैं कि भाई भारत में अगर व्यापार होगा, भारत में अगर व्यापार होगा, यूरोप से लोग समुद्री मार्ग से आते थे, अब इनके लोग यहाँ पर सेटअप हो गए, तो ये क्या करते थे, जो बिजनेस यहाँ पर करते थे उस सामान को उठा के अपने वेयर हाउस में इकट्ठा कर लेते थे। यहाँ से क्या है, फिर जहाज आते थे सीधे, जहाज में लोडिंग अनलोडिंग होती थी समुद्री मार्ग पर, और ये सामान जहाँ से इकट्ठा होता था वहाँ से भेज देते थे। तो व्यापारिक कोठी का मतलब है कि कुछ वेयर हाउस बना देना, जैसे कंपनी बनाती है अपने, ठीक है, कि यहाँ पर भाई प्रोडक्शन या सामान ला करके हम यहाँ इकट्ठा करेंगे। ओके, पंद्रह सौ पाँच में फ्रांसिस दी अल्मेडा, क्या बोलोगे, पंद्रह सौ पाँच में फ्रांसिस दी अल्मेडा पहला पुर्तगाली गवर्नर बन के आया। गवर्नर का मतलब क्या होता है, आपका स्टेट कौन चलाता है, आप कहेंगे जी सी एम चलाता है, तो इनकी कंपनी को भी तो कोई चलाएगा। तो टॉप मोस्ट जो आपका पोस्ट था वो था गवर्नर का, कि भाई हम लोग बिजनेस कर रहे हैं और हमारा यहाँ पर हेडक्वार्टर भी है, तो एक चीफ भी चाहिए, एक आदमी भी तो चाहिए जो कंट्रोल करेगा। तो आप कहेंगे कि पंद्रह सौ पाँच में फ्रांसिस दी अल्मेडा कौन आपका पहला पुर्तगाली गवर्नर बन के आया। कौन आया? पहला पुर्तगाली गवर्नर बन के आया। कोई दिक्कत, कोई परेशानी? शांत जल नीति इसने अपनाई, जिसको हम बोलते हैं ब्लू वाटर पॉलिसी। तो ये सोचने की बात है कि ब्लू वाटर पॉलिसी थी क्या। यहां पर हम देखें, यहां पर समझो, भारत को देखिए, तो जब पुर्तगालियों ने दोस्त आपका यहां पर कंट्रोल कर लिया, आपका यहां व्यापार ये करने लगे, तो यहां पर ये कौन सा समुद्र है ये जानते हैं आप, इधर अरब सागर है, भारत के इधर कौन सा है, बंगाल की खाड़ी है, और नीचे कौन सा है आपका हिंद महासागर है। ये सब लोग जानते होंगे। तो यहां पर इन्होंने क्या कहा कि भाई हम लोग यहां पहले आए हैं, हमने ये खोजा है, इनका प्रभाव भी यहां पर था। इन्होंने कहा यहां से अगर कोई और व्यापार के लिए आया तो उसको एक कार्टेज लेना पड़ेगा, एक परमिशन लेटर लेना पड़ेगा, हम लोगों को टैक्सेस देने पड़ेंगे, तब यहाँ आकर के कुछ सामान ले पाएगा, इस क्षेत्र में तभी घूम पाएगा, तभी इस क्षेत्र में व्यापार कर पाएगा, अगर हम परमिशन देंगे और वो हमको टैक्स देगा। यही क्या था ब्लू वाटर पॉलिसी, जिसके द्वारा वो कहते थे कि भाई जो अरब सागर है ना, इसको पुर्तगाली साम्राज्य बना देना है, अरब सागर पर पूरा कंट्रोल कर लेना है। और इसीलिए यहां पर पुर्तगालियों ने एक आपका अपनी कंपनी को नाम दिया था, जब ये यहां प्रभाव बढ़ा रहे थे, एस्तादो दा इंडिया। एस्तादो दा इंडिया, ऐसे समझिए कि हम इंडिया के किंग हैं और इस अरब सागर पर और हिंद महासागर पर हमारा ही शासन होगा, और जो कुछ भी यहां पर होगा हमारी मर्जी से होगा, समझे।
दोस्त से इधर उधर की बातें मत करो, मैं आपकी बातों के आंसर नहीं करूंगा, इससे क्लास इंटरप्ट होती है। सिर्फ येस और नो में आंसर करिए जब समझ में आता है। कोई रोने का साइन भेज रहा है, कोई कुछ बोल रहा है। मैंने आपको पहले बता दिया सर क्लास मेरे ऐप पर नहीं चल रही है। दोस्त ये कौन सी बात हुई, चल जाएगी। कभी भी क्लास की शुरुआत होती है तो वो यूट्यूब पे होती है। यू पी एस आई वाले बच्चों की क्लास एप्लीकेशन पर चल रही है। जी डी के बच्चों को एक साथ लाया गया है ताकि आप एक साथ पढ़ सकें। तीन दिन के बाद में सब एप्लीकेशन पे एक साथ ही होंगे। ओके, इतना मात्र है। यार तुमको बड़ा ऐसे परेशानी होती है, कहीं भी पढ़ लिया करो। पढ़ना तो वही है, उसी क्रम में पढ़ना है, <laughs> कहीं भी पढ़ लीजिए, ठीक है। कार्टेज पद्धति लागू की, क्या बोलेंगे? कार्टेज पद्धति। तो ब्लू वाटर पॉलिसी क्लियर है, एक बार थम्स अप करके बोलिए कि अरब सागर में ये लोग अपना जो कंट्रोल बनाना चाहते थे उसके लिए इन्होंने क्या बोला, कार्टेज सिस्टम को, कार्टेज मेथड को लागू किया कि भैया हमको पैसा दोगे तो यहाँ बिजनेस करने देंगे, नहीं तो नहीं करने देंगे, तुमको पीटेंगे फिर, क्योंकि वो पहले आए हैं तो ताकतवर हो चुके, तो सब लोग इनकी हाँ में हाँ करते थे। दूसरी कोठी इन्होंने आपका कन्नूर में, केरल में खोली है, पंद्रह सौ पाँच में खोली है। मतलब बिजनेस बढ़ रहा है, देख रहे हो इनका, पुर्तगालियों का। कन्नूर में कोठी खोली केरल में, और इससे पहले गुजरात का जो एक शासक था जो इनका विरोध करता था, महमूद बेगड़ा, उसको इन्होंने हरा दिया। हालांकि पहले पराजित हो गए थे। जो अल्मेडा था पुर्तगालियों का पहला गवर्नर, उसको गुजरात के शासक ने स्थानीय शासकों की मदद से लोकल राजाओं को मिलकर उसको हरा दिया था पहले, बाद में हराया गया है, बाद में वो बेचारा पराजित हो गया। ओके, तो इसका काल कितना रहा मुझे बताएंगे, कब बन के आया था, क्या बोलेंगे? पंद्रह सौ तीन में तो इन्होंने कोठी खोली, पंद्रह सौ पाँच में फ्रांसिस दी अल्मेडा आया, और कब तक रहा है? पंद्रह सौ नौ तक। तो फ्रांसिस दी अल्मेडा का काम कब तक रहा है? पंद्रह सौ पाँच से पंद्रह सौ नौ तक। पंद्रह सौ नौ से पंद्रह सौ पंद्रह तक रहा अल्बुकर्क। तो बहुत पूछा जाता है आपका दूसरा दूसरा पुर्तगाली गवर्नर कौन था, याद रखेंगे। पहला कौन आया? अल्मेडा, दूसरा आया अल्बुकर्क। अल्बुकर्क ने आते ही भैया ये अपनी मर्जी से चलने लग गया। इसने आते ही ब्लू वाटर पॉलिसी को क्या कर दिया, रद्द कर दिया। बोला कोई ब्लू वाटर पॉलिसी नहीं चलेगी, जो अल्मेडा कहता है ऐसा कुछ नहीं चलेगा, मैं अपने तरीके से चलाऊंगा, ठीक है। और इसी को, ये जो अल्बुकर्क है इसी को याद रख लेना, इसको बोलते पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक। वाई क्यों कहते हैं कि पुर्तगालियों की जो पावर है उसको सबसे अच्छे तरीके से एम्पावर किसने किया है? वास्तविक संस्थापक कौन है?
रियल फाउंडर यही है पोर्टुगीज पावर का। कैसे जी? देखो, अब तक जो अल्मेडा था वह तो करता था सिर्फ व्यापार, उसको और कुछ नहीं था कि सामान लाया, बेचा, मुनाफा कमाया, ठीक है। लेकिन इसने क्या किया कि इसने पुर्तगालियों से कहा कि भारतीय स्त्रियों से शादी भी करनी है। तो यहां पर यह क्या काम करवाता है अल्बुकर्क आकर के कि जितने भी पुर्तगाली हैं उनसे कहता है कि भारतीय स्त्रियों को बहकाओ और इनसे क्या करो, आपका शादी करो और इनको ईसाइयत में बदलो। भारतीय स्त्रियों से क्या हुआ, शादी होनी शुरू हुई, ठीक है। जबरन धर्मांतरण जो कराया वो जाके कराया किसने, अल्बुकर्क ने। इसने बोला कि इन भारतीयों को जो गरीब बच्चे हैं या जो गरीब परिवार है उनको धन का लालच दो, पैसे दो और वो ईसाइयत में कन्वर्ट हो, क्योंकि अब ये पुर्तगाल में वहाँ पर ईसाई धर्म था तो वहाँ से इनको फंडिंग मिलने शुरू हो गई। इनसे बोला गया कि भाई तुम लोग वहाँ व्यापार तो कर ही कर रहे हो, तुमको जो मिशनरी थे जो ये चाहते थे कि ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार हो, उन लोगों ने इनको पीछे से पुश करना शुरू किया कि तुम जाके हिंदुस्तान में कर रहे हो सब, तो भैया इनको चेंज कर दो। तो क्या हो गया, यहाँ इन लोगों ने ये सब कुछ करना शुरू किया और साथ में अपना सीमा विस्तार भी इसने किया। बीजापुर का यूसुफ आदिल शाह था, उससे इसने गोवा को छीन लिया और गोवा को फिर इसने अपना हेडक्वार्टर बनाया, ठीक है। क्या बोलेंगे, गोवा को अपना हेडक्वार्टर बनाया। टारगेट क्या था इनका, यहाँ के हिंदू और मुस्लिम टारगेट थे। आज भी आप देखेंगे कि आपको ईसाई लोग किधर ज़्यादा मिलेंगे, एक बार आंसर करेंगे, उत्तर भारत में कि दक्षिण भारत में, और सबसे ज़्यादा कहाँ पर मिलेंगे? आप कहेंगे भैया गोवा कोई जाएगा तो उधर ज़्यादा ईसाई मिलेंगे और भी, ठीक है ना, कि उधर क्यों मिलेंगे आपका लोग ज़्यादा, क्योंकि सबसे पहले कन्वर्जन वहीं हुए थे। और पुर्तगाली जो देश में आए हैं सबसे पहले आए चौदह सौ अट्ठानवे में, गए सबसे लास्ट में पुर्तगाली आए चौदह सौ अट्ठानवे में, देश की आज़ादी के बाद गए, मार के भगाना पड़ा है इनको उन्नीस सौ इकसठ में, नाइनटीन सिक्सटी वन में गए हैं यहाँ से, सबसे पहले आए और सबसे बाद में गए हैं, ठीक है। पंद्रह सौ उनतीस में नीनो दी कुन्हा गवर्नर बनकर आया है, ये नाम है, वही दो इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट नहीं है। इसी ने पंद्रह सौ तीस में गोवा को राजधानी बनाया था। सबसे इंपॉर्टेंट पर्सन ये नहीं है कि पुर्तगालियों ने राजधानी कब बनाया इसको अपनी, इंपॉर्टेंट ये है कि इन्होंने गोवा पर कंट्रोल किस वर्ष में किया। तो आप क्या बोलेंगे, पंद्रह सौ दस में कंट्रोल किया है, ठीक है, पंद्रह सौ दस में। पंद्रह सौ पैंतीस में इस दमन और दीव दमन और दीव क्षेत्र पर अपना अधिकार कर लिया किसने, और सबसे लास्ट में इन्होंने इसी को छोड़ा है, सबसे लास्ट में, ठीक है, बोलेंगे जी। बहुत बढ़िया किशन गुप्ता जी, काजल बहुत शानदार। काजल जी मैं पी डी एफ के बारे में बता चुका हूँ, आप शायद लेट ज्वाइन हुई हैं बच्चों, आप शायद लेट ज्वाइन हुई हैं, बीच में से क्लास देखते हो और भी आते ही पी डी एफ चाहिए, कैसे बालक हो रहे तुम। हम्म कुमार वेरी गुड, अभिषेक समझे बात को। तो ये पुर्तगाली शक्ति है। आगे आते हैं, पुर्तगालियों की भारत में then क्या क्या है, मतलब पुर्तगाली प्रभाव क्या पड़े भारत में। एक प्रभाव तो नेगेटिव ही रहा, मैंने आपको बताया कि ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करने में ये कामयाब रहे यहाँ पर, और भारत में ईसाइयत को इन्होंने कामयाब बनाया, ईसाई लोगों की संख्या भारत में बढ़ने लगी। आगे आएंगे, तंबाकू। तंबाकू बर्नेल नामक एक पुर्तगाली अकबर से तंबाकू की खेती शुरू करवाई। अब बर्नेल नाम का ये आदमी अकबर की सभा में लेके गया था तंबाकू। बर्गल किसके पास में? अकबर के पास में। अकबर को इसने तंबाकू के दो तीन कस लगवा दिए, ठीक है, और अकबर ने तंबाकू का सेवन किया तो कहता है अरे वाह यार, ये तो सबके लिए होना चाहिए। उन्होंने बोला जी इसकी खेती शुरू कर लो यहाँ। तो अकबर ने उसकी खेती के आदेश दे दिए। क्या बोलेंगे? ये तंबाकू की खेती बहुत पूछा जाता है, अकबर ने शुरू करवाई। मैंने आपको बताया था इस खेती पर रोक किसने लगाई थी, मुगल पढ़ाते समय मैंने आपको बताया था, जरा बताएं किसने इस पर रोक लगाई थी? तो आप कहेंगे भैया जी जहांगीर ने इस पर रोक लगाई थी। मैंने आपको पढ़ाया था जहांगीर और लोगों पर रोक लगा देता है लेकिन खुद नशा करता है, और लोगों के लिए रोक लगा दी उसने, शराब आदि, भांग आदि, आपका तंबाकू की खेती पर, लेकिन खुद सेवन करता था। खुद की मौत शराब पीने की वजह से हुई है। जहांगीर एकदम ठीक उत्तर दिया सारे दोस्तों ने। अंजू बाल, अरे गुड। आलू, टमाटर, लाल मिर्च, लाल मिर्च भी भारत में नहीं होती थी। आप कहेंगे भैया इससे पहले भारत में आलू नहीं होता था। हाँ, तो जब उन्होंने इंट्रोड्यूस कराया भारत में नहीं होता था। प्रिंटिंग प्रेस इन्होंने गोवा में खोली थी आपका फिफ्टीन सिक्सटी के आसपास में। जहाज निर्माण कला का ज्ञान पुर्तगालियों को हमसे पहले था, तो इन्होंने हमको वो सिखाया है। अब सबसे बड़ी बात यह आती है भैया पुर्तगाली भारत में डटे तो डटे क्यों नहीं? मतलब हम लोग इतिहास में आप लोग इतना तो जानते होंगे कि भैया अंग्रेजों ने भारत पर राज किया, इतनी मोटी सी बात तो जानते होंगे, तो ये पुर्तगालियों ने भारत पर राज क्यों नहीं किया? सोलह सौ इकसठ में पुर्तगाली राजकुमारी कैथरीन ब्रिगेंजा की शादी ब्रिटिश राजकुमार चार्ल्स द्वितीय से हुई, और पुर्तगालियों ने क्या किया, इनको दहेज में मुंबई दिया। समझ रहे, पुर्तगालियों के बाप का था मुंबई, कंट्रोल हो गया। और ब्रिटेन के राजकुमार, जो ब्रिटेन का राजकुमार राजघराना, महारानी विक्टोरिया, एलिजाबेथ, उस राजघराने के राजकुमार से जब इसकी शादी होती है तो पूरे मुंबई को गिफ्ट दे देते हैं दहेज में। आप समझिए <laughs> इतना बड़ा दहेज। तो ये जो दहेज दिया गया, यही आदमी है चार्ल्स द्वितीय, जो बाद में इसको दस पाउंड के वार्षिक किराए पर, मैं आपको पढ़ाऊंगा, दस पाउंड के, मात्र दस पाउंड के एनुअल एनुअल एक रेंट पर इसको ईस्ट इंडिया कंपनी को दे देगा जब वो भारत में बिजनेस करने आएगी।
देखो क्या खेल है, उसको गिफ्ट मिल रहा है मुंबई दहेज में एकदम फ्री। ये उसको ईस्ट इंडिया कंपनी को दे देता दस पाउंड में, ये लो करो। चीजें भारत की और ये यहाँ खेल रहे हैं आपस में, मजे कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं। और दहेज में भी क्या मिल रहा है, मुंबई। आप कहोगे भैया हमारा दहेज तो छोड़ो, पहले नौकरी नहीं लग रही, नौकरी लगे तब तो कुछ आगे चले, फिर हम ये कम से कम ये तो कह पाएंगे नौकरी मिलेगी, दुल्हन ही दहेज है, अभी नौकरी ही नहीं मिल रही है। ये देखो सोलह सौ उनसठ में श्रीलंका को डचों ने छीन लिया, श्रीलंका तक भी कंट्रोल हो गया। तो आप एक समझेंगे, एक समय पर अगर हम बात करें कि पुर्तगाली शक्ति थे, लेकिन पुर्तगाली इस समय पर आते आते क्या होने लग गए, कमजोर होने लग गए। और देखो डच कब आए भारत में, मैंने बोला इनकी कंपनी सौ साल बाद की कंपनी है लगभग, लेकिन उन्होंने आकर के इनको छीनना शुरू कर दिया। अब दरअसल में क्या हुआ कि ऐसे ही एकदम से पुर्तगाली कमजोर नहीं हो गए, सबसे पहले तो अंग्रेजों ने कमजोर किया इनको, इंपॉर्टेंट है। देखो कैसे, जब जहांगीर था जब जहांगीर था तो जहांगीर के समय कौन अंग्रेज भारत में आया था जानते हैं आप? आपको मैं आगे पढ़ाऊंगा, हालांकि पुराने छात्रों से मेरा प्रश्न है कि जहांगीर के समय कौन सा अंग्रेज पहले आया था जिसको इसने इंग्लिश खान कह दिया था, चार सौ का मनसब भी बनाया था। आप कहेंगे हॉकिंस। हॉकिंस भारत आया सोलह सौ आठ में, लेकिन फतेहपुर सीकरी दरबार में पहुंचा था सोलह सौ नौ में। तो हॉकिंस क्या कामयाब हो गया था कि जहांगीर से परमिशन ले ले बिजनेस के लिए? जहांगीर तो बिल्कुल भी नहीं मानेगा, क्योंकि जहांगीर पर क्या था कि पुर्तगाली प्रभाव था एक, क्या था, क्योंकि अंग्रेज तो बाद में आया ना, और भैया जहांगीर पुर्तगालियों के खिलाफ कैसे जाए, उसको पता है यार ये तो पहले से बिजनेस करते हैं, अंग्रेजों पर कैसे विश्वास किया जा सकता है। अब अंग्रेज विश्वास जमाने के लिए हॉकिंस को भेजते हैं। हॉकिंस दरबार में भी रहा, खूब अच्छे से रहा, खूब हंसता था जो हॉकिंस के, के साथ में जहांगीर। लेकिन हॉकिंस कहता था कि मैं एक दिन इससे व्यापार की परमिशन ले लूंगा, लेकिन जहांगीर मन ही मन कहता था तुझको नहीं दूंगा परमिशन, तू ले ही नहीं पाएगा। और हॉकिंस सफल भी नहीं हुआ। तो अंग्रेज इस बात को समझ गए थे कि भैया परमिशन ऐसे नहीं मिल पाएगी, इन पुर्तगालियों का जो ये प्रभाव है ये खत्म करना पड़ेगा। और इसी के लिए सोलह सौ बारह में नौसेना ने सूरत, जो गुजरात है, क्या बोलोगे, सूरत जो क्षेत्र है, सूरत कहाँ पर, गुजरात का क्षेत्र, तो गुजरात के क्षेत्र पे यहाँ पर इन्होंने क्या किया कि एक स्वाली का युद्ध हुआ है, जिसको स्वाली का वॉर बोलते हैं, स्वाली वॉर, ठीक है, इसको बोलते हैं स्वाली का युद्ध। तो बताएंगे स्वाली का युद्ध किस किस के बीच में हुआ?
स्वाली का युद्ध किस किस के बीच में हुआ? पुर्तगाली और अंग्रेजों के बीच में हुआ। ठीक है, क्या बोलोगे किस किस के बीच में? पोर्टुगीज वर्सेस पुर्तगाली। ये इनके लिए पहली टक्कर थी बेचारों के लिए। और इसमें अंग्रेज क्या हो गए? अंग्रेज इस बात को जीते। अब अंग्रेज जैसे ही जीत गए तो अंग्रेजों की तरफ से यहाँ था मिडल्टन, मिडल्टन और आपका थॉमस बेस्ट। बहुत पूछा जाता है कि एक अंग्रेजों का नेतृत्व करने वाला थॉमस बेस्ट किस युद्ध में सक्रिय था। तो भैया अंग्रेज जीते तो पुर्तगालियों की शक्ति कमजोर होगी या नहीं होगी? तो अब यहां पर दिख गया भैया इनको। एक बाद में फिर एडवर्ड मुर्नो आया एक आपका जहांगीर के टाइम पे, तो जहांगीर समझ गया अरे ये तो बेकार है यार पुर्तगाली, ये तो ऐसे ही बड़े बड़े डायलॉग देते हैं, झूठ बोल रहे थे, कह रहे हम सबसे बड़ी ताकत है, अंग्रेजों को अपने मुंह मत लगाना, खुद हार गए, खुद पिट गए हैं। तो कहने की बात है कि पुर्तगाली धीरे धीरे समय के साथ क्या होने लगे, कमजोर होने लगे और डच तक भी उनको हरा रहे हैं। तो सोलह सौ अट्ठावन में श्रीलंका वाला क्षेत्र डचों ने उनसे जीत लिया। अंग्रेज भी उनके बहुत सारे व्यापार को छीन चुके थे और यही पतन का कारण रहा। दूसरा पतन का कारण उनका क्या रहा कि लोगों का विश्वास पुर्तगालियों ने खो दिया, क्योंकि अब वो जबरन धर्मांतरण करा रहे थे, आपका बहुत सारी शादियां कर रहे थे, लोगों को ये दिख गया कि ये तो सब और सिर्फ ईसाई धर्म के प्रचार प्रसार के लिए कर रहे हैं। तो एक जो माइंडसेट था वो भी क्या हो गया, उनके खिलाफ हो गया। ठीक है गुरुजी इतिहास की डेट याद नहीं होती है तो बेटा सिलेक्शन भी नहीं होगा, फिर डेट याद नहीं होंगी तो सिलेक्शन भी नहीं होगा। डेट याद करने की कोई दवाई नहीं आती, कोई कैप्सूल नहीं आता, कोई ऑपरेशन नहीं होता, कोई थेरेपी नहीं होती। मैं बस इतना जानता हूं कि जो सिलेक्शन लेगा वो याद कर लेगा, या जिसको सिलेक्शन लेना होगा वो याद कर लेगा, उन सबको याद रहती है। ठीक है, उन सबको याद होती हैं, बिना दवाई के याद होती हैं। आगे आएंगे, उधर देखो एप्लीकेशन में ठीक चल रहा है, ओके। हॉलैंड, हॉलैंड की बात करते हैं। हॉलैंड का नाम क्या हो गया? ये दूसरे व्यक्ति हैं। तो पहला डच यात्री इनका आया कार्नेलिस the Houtman, मैंने बोला पंद्रह सौ छियानवे में आया। मुझे बताओ कि इन लोगों ने अपनी कंपनी किस वर्ष बनाई, किस वर्ष में कंपनी बनाई है? सर सोलह सौ ग्यारह होगा। नहीं दोस्त, मिडल्टन सोलह सौ ग्यारह में आया, उसने तैयारियां की हैं और फिर आपका पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस नवंबर सन सोलह सौ बारह को स्वाली का युद्ध हुआ है। <laughs> बोलेंगे बहुत बढ़िया, सोलह सौ दो, सोलह सौ दो सारे दोस्तों का सही उत्तर आया, कुछ तो सोलह सौ पाँच लिख रहे हैं। तो पहली फैक्ट्री क्या बोलेंगे इन्होंने, पहली फैक्ट्री इनकी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, पहली फैक्ट्री सबकी इंपॉर्टेंट है। पहली फैक्ट्री इन्होंने मसूलीपट्टनम आंध्र प्रदेश में बनाई, दक्षिण में है इनकी भी। दूसरी फैक्ट्री पुलिकट में, पहली फैक्ट्री ही याद रख लेना, डचों से ज़्यादा प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं। डच कभी भी पूछे डच किस देश के नागरिक थे, तो वो हॉलैंड के, और हॉलैंड का ही वर्तमान नाम क्या है? नीदरलैंड है। ओके, सोलह सोलह सूरत, सोलह सौ पंद्रह में, सोलह सौ सॉरी सोलह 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 सौ पैंतालीस में कराईकल आए, केरल में ही, तो ये भी दक्षिण में एक्टिव हैं। अब डचों का जो पतन हुआ है, डचों का जो पतन हुआ है वो हुआ है वेदरा के युद्ध से। मतलब कि डच, एक सेकंड एक सेकंड, ठीक है, तो डचों का जो पतन हुआ है, सॉरी, ये बेदरा के युद्ध से हुआ। यानी डचों ने जब अपने आप को स्थापित किया तो ये भी किसके टारगेट पर आ गए? अंग्रेजों के टारगेट पर आ गए। और जीतेगा ये शासन वही तो करेगा जो भैया अपनी नीतियों से दूसरे अपने विरोधी को हरा दे। तो अंग्रेजों ने डचों को भी हराया। किसमें हराया? वेदरा के युद्ध में। वेदरा का युद्ध मतलब ये आपका चिनसुरा की लड़ाई भी इसको हम कहते हैं, ये कलकत्ता के पास लड़ा गया था, चिनसुरा की लड़ाई इसको हम कहते हैं। इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा जब अंग्रेजों के बारे में पढ़ाऊंगा कि चिनसुरा की लड़ाई हुई थी। रॉबर्ट क्लाइव इस समय पर बंगाल का गवर्नर था, तो उसने हराया यहाँ पर आकर के किसको? डचों को। ठीक है, डच उस टाइम पे बंगाल का मीर जाफर था, उसके साथ ही होना चाहते थे कि तुम हमारे साथ रहो, हम लड़ेंगे एक साथ में। लेकिन अभी आप नहीं जानते कि बंगाल का नवाब कौन होता है, मैं इतना मान के चलता हूँ। ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी, कोई दिक्कत कोई परेशानी? ठीक है, तो यहाँ तक कि आपकी आज की कक्षा है, कल इसको आगे बढ़ाएंगे। तो इसमें कौन आएंगे? अब अंग्रेजों का आगमन होगा। ईस्ट इंडिया कंपनी कैसे बनी, कैसे व्यापार किया उसमें, तो बस आगे ऐसे ही पढ़ते रहेंगे। और दोस्त आप लोग जानते हैं कि मैं आपसे कभी नहीं कहता इस एक बात के लिए कि आप ये करिए वो करिए ऐसे करना होगा। मैं कहता हूँ कि आप अगर पढ़ने वाले हैं, बच्चे हैं, तो इतना मटेरियल होता है कि आप उसको कहीं से भी पढ़ सकते हैं। आपने हमारा कोई एक बैच लिया हुआ है, दूसरा बैच मैं आपसे हमेशा कहता हूँ कि इस हिस्ट्री के लिए आपको दूसरा बैच लेने की ज़रूरत नहीं है। हिस्ट्री की क्लासेस आप करें, आपने पहले हिस्ट्री की क्लासेस कर रखी है, दोबारा करने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है अगर अभी रिसेंट में किया है। एसएससी के किसी भी फॉर्मेट के लिए हिस्ट्री आपने मेरे द्वारा पढ़ रखी है, दोबारा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। मैं कभी नहीं चाहता कि आप आकर के मेरी क्लासेस में लाइव काउंट बढ़ाएं, तो क्योंकि वो आपके समय का वेस्टेज है, आपका समय उसमें ख़राब होता है। तो पहले पढ़ रखा है तो दोबारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं, परीक्षा के समय तक रिवीजन करते रहिए। नहीं पढ़ा है तो ज़रूर पढ़ना होगा, लेकिन ये माइंडसेट बना लेना कि एक से दो क्वेश्चन के लिए कितना टाइम हमको देना है, या जिस हिंदी के लिए बीस क्वेश्चन पूछा तो उसके लिए कितना टाइम देना, मैथ के बीस क्वेश्चन तो कितना टाइम है। तो जीएस को बांट के टाइम देना है, है ना, हर पार्टिकुलर सब्जेक्ट को, हिस्ट्री को भी, पॉलिटी को भी, सबको। लेकिन उसको इतना भी टाइम नहीं दे देना आपको कि बाकी मैथ, आपका रीजनिंग और हिंदी के लिए समय ना बचे। तो एक अच्छा मैनेजमेंट रखना, और हर स्टूडेंट का मैनेजमेंट ये होना चाहिए कि आप अपने घंटों की जो पढ़ाई होती है उसको बांट लीजिए।
और उम्मीद करूंगा मैं आपके लिए कुछ लेके आऊँगा, ऐसी कोई एक वीडियो ले आएंगे कि जी एस कैसे तैयार करें ताकि आप अपनी परीक्षा तक उसको फॉलो कर पाएँ, ठीक है। तो ख्याल रखिए अपना, मुलाकात कल होगी। जय हिंद, जय भारत, नमस्ते, thank you. Comment section में लिखना ना भूलें आपको जो चीज़ें मैंने पढ़ाई वो समझ आई कि नहीं आई। Thank you.